हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मनीष, आप देख रहे हैं मेकावर्क स्टडी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज आज के अपडेट में हम बात करने वाले हैं UPBTE स्क्रूटनी रिजल्ट के बारे में, जो परिणाम जारी हुए उसके बारे में बात करेंगे और रिवैल्यूएशन रिजल्ट के बारे में बात करेंगे। और जिन स्टूडेंट्स ने रिवैल्यूएशन के लिए अप्लाई किया था, आप लोगों को काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे और मैंने उनको पढ़ा और रिप्लाई भी दिया। तो बात करेंगे कि रिवैल्यूएशन रिजल्ट कब तक आएंगे और साथ ही साथ इस सब्जेक्ट पे भी बात करेंगे कि सेमेस्टर एग्जामिनेशन जो लेकर के उसको बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है, वो कब से होंगे, कब से संभावनाएं बन रही हैं सेमेस्टर एग्जामिनेशन को लेकर के, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो दोस्तों बने रहें वीडियो के लास्ट तक बिना स्किप किए हुए, क्योंकि पूरी जानकारी आप लोग जानना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों फाइनली हम आ चुके हैं पेज नंबर सिक्स पर। आप लोग इस न्यूज़ को ध्यान से देखिए, काफ़ी छोटे छोटे पॉइंट्स यहाँ पे दिए हुए हैं, तो इसको आप ध्यान से देखिए, मैं आप लोगों को समझाता हूँ। यहाँ आप लोग देख रहे होंगे स्क्रूटनी में तीन सौ छः छात्रों के अंकों में बदलाव। ये स्क्रूटनी के लिए ही नहीं, सारे स्टूडेंट्स के लिए है, आप लोग इसको ध्यान से देखिए। जैसे कि आप लोग सभी लोग जानते हैं कि स्क्रूटनी के रिजल्ट आ चुके हैं, अगर नहीं जानते तो जान लीजिए, स्क्रूटनी के रिजल्ट कल रिलीज़ कर दिए गए हैं, उसी को लेकर के ये न्यूज़ है और बाकी बहुत सारी चीज़ें इसमें दी हुई हैं। तो देखिए यहाँ पे बताया जा रहा है पॉलिटेक्निक में बीते दिसंबर को सत्र दो हज़ार उन्नीस से बीस के विषम सेमेस्टर की परीक्षाएं हुई थी। छः महीने बाद सोमवार को सम सेमेस्टर के लिए बुलाई गई परीक्षा समिति की बैठक के साथ ही पिछली परीक्षाओं के स्क्रूटनी परिणाम जारी कर दिए गए। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि आठ जून को मीटिंग होने वाला था, तो उस मीटिंग के बा-, बाद ही ये निर्णय लिया गया कि स्क्रूटनी रिजल्ट अभी जारी कर दिया जाए और रिवैल्यूएशन भी रिजल्ट कुछ समय बाद जारी कर दिया जाए। आगे हम बताएंगे रिवैल्यूएशन रिजल्ट कब जारी किया जाएगा। तो वही बताया जा रहा है कि दिसंबर में विषम सेमेस्टर की परीक्षा के बाद स्क्रूटनी के लिए छः हज़ार नौ सौ छाछठ छात्रों ने आवेदन किया था, यानी कि लगभग पकड़ लीजिए यहाँ पे सात हज़ार छात्रों ने। इसमें तीन सौ छः छात्रों के अंकों में बदलाव हुआ है, लेकिन इनके परीक्षा परिणाम नहीं बदले, जबकि पचहत्तर अनुत्तीर्ण छात्र उत्तीर्ण हो गए हैं। तो यहाँ पे बहुत कम ही छात्र उत्तीर्ण हुए हैं, केवल पचहत्तर ही छात्र उत्तीर्ण किए गए हैं। और एक बात और, बहुत सारे स्टूडेंट्स की कमेंट आ रही थी सर रिजल्ट not found दिखा रहा है, तो उसमें ये चीज़ बताना चाहूँगा कि अभी रिवोल्यूशन का रिजल्ट नहीं आया है। आप लोग रिवोल्यूशन के बच्चे भी कुछ उसमें अपना रोल नंबर डाल के चेक कर रहे हैं, तो क्या बताएगा, फोन not found ही तो बताएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। बताया जा रहा है कि प्राविधिक शिक्षा परिषद के सचिव संजीव कुमार सिंह जी के मुताबिक पॉलिटेक्निक में परीक्षा समिति के अध्यक्ष विद्यासागर गुप्ता की अध्यक्षता में परिणाम जारी हुए। तो यहाँ पे परिणाम कल जारी कर दिए गए और ये भी बताया जा रहा है कि ये परिणाम वेबसाइट पर अपलोड कर दिए गए हैं। जो भी छात्र यहाँ पे चेक करना चाहते हैं वो इस वेबसाइट पर जाकर चेक कर लें, result dot B T E U P exam dot in, ठीक है।
इस पर नतीजे आप लोगों के देखे जा सकते हैं। ये बात तो हो गई स्क्रूटनी की। अब हम बात करने वाले हैं revaluationresult के बारे में। तो यहाँ पे बताया जा रहा है अभी करीब ग्यारह हज़ार पाँच सौ छात्रों के पुनर्मूल्यांकन के परिणाम आने बाकी है। यहाँ पे साढ़े ग्यारह हज़ार छात्रों ने अभी रिवैल्यूएशन के लिए अप्लाई किया है, उनके परिणाम अभी आने बाकी हैं जो इसी महीने के अंत तक आ जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे जो रिवैल्यूएशन के जो लोग अप्लाई किए हैं, जिन भी स्टूडेंट्स के रिवैल्यूएशन के रिजल्ट आने बाकी हैं, वो इसी महीने यानी कि जून के लास्ट तक, लास्ट वीक में आप लोगों के रिजल्ट जारी कर दिए जाएंगे। इसके बारे में मैंने भी आप लोगों को बताया है। तो I hope दोस्तों रीवैल्यूएशन को लेकर के आपके मन में जो भी डाउट था वो क्लियर हो गया होगा। अब हम बात करेंगे सेमेस्टर एग्जामिनेशन को लेकर के। तो यहाँ पे दोस्तों सेमेस्टर एग्जामिनेशन को लेकर के ये जो अपडेट है वो बताया जा रहा है कि प्रवेश परीक्षा के बाद सेमेस्टर परीक्षाएँ कराने की संभावनाएँ बन रही हैं। ये भी बताया जा रहा है कि सेमेस्टर की परीक्षाएँ प्रवेश परीक्षा के बाद कराने का निर्णय लिया गया है। ठीक है, तो ये यहाँ पे निर्णय ले लिया गया है। अब देखिए BTEUP की ऑफिशियल वेबसाइट पे कुछ दिन में अपलोड हो जाना चाहिए मेरे हिसाब से। यहाँ पे बारे में संजीव कुमार सिंह जी ने बताया अब प्रवेश परीक्षाएं सत्ताईस जुलाई को होंगी। ये प्रवेश परीक्षाएं नहीं, I think यहाँ पे सेमेस्टर परीक्षाएं इसको बोलनी चाहिए। यहाँ पे सेमेस्टर परीक्षाएं सत्ताईस जुलाई को होनी चाहिए, ये पहले बारह जुलाई को होने वाली थी, यानी कि जो आप लोगों का ग्यारह तारीख से एग्जामिनेशन होने वाला था ये अब सत्ताईस तारीख से होने वाला है। लेकिन अभी ऑफिशियल वेबसाइट पे ये कुछ दिन अपलोड कर देंगे। लेकिन जब तक ऑफिशियल वेबसाइट पे न्यूज़ नहीं आ जाता है तब तक आप लोग ग्यारह को टारगेट करके ही अपना प्रिपरेशन करेंगे। ठीक है, ये चीज़ मैं आप लोगों को पहले ही बता दे रहा हूँ। अगर एग्जामिनेशन टाला जाता है तो आप लोगों के लिए बेनिफिट होगा, आप लोगों के लिए कुछ टाइम मिल जाएगा रिवाइज करने के लिए और एंड अदर थिंग जो भी कुछ है वो करने के लिए। तो वीडियो को पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। Thanks for watching.